आसमान में जब तक सितारे रहेंगे हम एक दुम से रेके सहारे रहेंगे नस्दिकिया क्या हो दूरिया बस प्यार हे रहेगा दर्मिया रहा में नहीं दूप का हम धन्दी चाया देगा हर दम प्वित फिरिष्टा, प्वित फिरिष्टा तेरे मेरे मन का प्वित फिरिष्टा, तेरे मेरे मन का तेरे मेरे मेरे थोड़ी बीचंता नहीं है अब क्यों बबाब अपके हुआ क्या मतलब जब से अपने बेटे के घर गई है वही के होकर कि रहे गई है उसने यहाँ आने का एक बार भी कष्ट नहीं उठा तो बेटी तो अपने आई को कॉन लगा और उसे कह दे उसे कह दे कि मैं उसे बहुत नाराज हूँ और जब तक य नहीं पैचे नहीं देखकर ना किसी को नहीं लगेगा कि आपकी शादी को पैसे साल हो गए अरे बगली पती-पत्नी का रिष्टा तो आचार की तरह होता है जैसे-जैसे इसकी उमर बढ़ती है इसका जाइका भी पढ़ता है ठीके मैं भी पून करती हूँ आँ हाँ कर जल हलो आई कैसी है तो अरे मैं ठीक हूँ लेकिन मैंने सबजी चौकी है कुछ जरूरी का में के जल्दी बोल आई वो बाबा को तेरी बहुत याद आ रही थी अरे तू एक दिन के लिए मिलने आ सकती तो अरे क्यों नहीं आ सकती हूँ जरूराओंगे तड़ अर्चु मुझे तुम सबसे मिलने का बहुत मन कर रहा है और चास्तोर से बाबा से मिलने का है ना चल चुपकर मैं मझू सबात करके आ जाती हूँ हाँ ठीक है आया रही है अले शावास यह हो इना बाद Manchu यह घर में बैट बैटके में बोर हो गई अरे कुछ चेंज ही नहीं लाइफ में वह हो बंदू अपनी मन हूँ सूरत लेकर मेरे सामने आती है और आज ही जब शाम को घर आता है फिर क्या वहीं जेगड़े वहीं चिक-चिक शी मैं तो तंग आ गई हूँ Manchu कुछ अलग नहीं हो सकता हम बोलना क्या करना है चलना कहीं बाहर चलते हैं फिम देखेंगे शॉपिंग वॉपिंग करेंगे घुमेंगे फीरेंगे और उसके बाद किसी अच्छे से होटेल में अच्छा सा खाना काएंगे और फिर घर वापस आएंगे ठीक है अहे सब क्या बोल रही है तू Anjo जबसे ये प्रैजिडी हुई है मेरे साथ तबसे मैं इन सारी चीजों के लिए और अब इन चीजों के लिए में किसी कि सामने हाथ तो नहीं पसार सकती न दOOK है जिसे मैं हाग से मान सकती हूँ आई ऐसा क्यों कह रहे है तू तूने मेरे लिए कितना कुछ किया है मैं क्या थेरी इतनी सी इच्छा भी पूरी नहीं कर सकती हूँ लेकिन आई कैसे करूंगी एक प्रॉब्लम है अब क्या है अरे फिनूत किया है उन्हें क्या कहूंगी तुने समय के लिए मैं घर से बाहर जाओं तू मेरे साथ होगी कैसे अच्छू अइडिया देखो अब मेरी तो उमर हो गई है ठीक है मुझे मुझे कभी बे कुछ भी हो सकता है आई क्या पकवास कर रही है अथा कर रही हूं ने बीपी बढ़ सकता है मेरी बिर शुकर बढ़ सकती है और बिसे मेरा डाक्टर तो बांध रहा है न तो तू मुझे लिपकर वाहा जाएगी तो तो पूरा दिन ही लगेगा ना हाई तू तो ना सच में कमाल की है अभी आते हूं तू मैं अभी तूमसे बात करने के लिए आ रही थी हां बोली ना आज उनका फोन आया था वो घर पर बुला रहे थे तो मैंने सोचा कि थोड़े से काम निप्टा कर वहाँ चली जाओ और कल दो पहर तक वापिस आ जाती है आज जाना है आपको हाँ ठीक है चले जाएगा ठीक है क्या हुआ मंचो कोई प्रॉब्लम है चाएगा क्या हुआ मंचो कोई प्रॉब्लम है चाएगा नहीं आए वो एक्चली बात ये है कि आप तो मेरी आए की हालत जानती है दो दिनों से वैसी उने इतना टेंशन है और आज तो उनके शरीर ने भी जवाब दे दिया क्या मतलब रसिका थे कि तबियत ठीक नहीं है क्या हाँ वो अक्चली ब्लड प्रिशन उनका बहुत हाई हो क्या आस तो ठीक से खड़ी नहीं हो पारे है मैं सोच रही थी उन्हें डॉक्टर के पास दिखा दूँ हाँ जरूर ले जा तबियत के बारे में लापरवाई बरता बिल्कुल भी ठीक नहीं है मन्जू लेकिन आई कैसे ले जा पाऊंगे उन्हें उनका डॉक्टर बैंडरा में है वहां तक जाते जाती आदा दीन हो जाएगा महां से लोकते लोकते शाम अगर आप भी चली गई मैं भी चली गई तो फिर तुन्नी और रुच्छी वो दोनों खेर छोड़िये मैं आई को परसो ले जाओंगे अरे कैसी बाते कर रही हो मेरा उस घर में जाना ज्यादा जरूरी है या तुम्हारी आई की तबियत तुम्हे काम करो तुम आज ही रसिकाताई को लेकर डॉक्र के पास चली जाओ मैं मैं अर्चो को फोन करके बता देती हो कि मैं आज नहीं आऊंगी अग दो तिन दिन के बाद आती हूँ थैंक साइ थैंक्यू वेरी मच्छ अरे बाबा आई का फोन है क्या निकल रहे होगी है हलो आई बोल अर्चों मी आज नहीं है उंशकत क्यों आई अब क्या हुआ अरे वो रसिकाताई यहां आई है ना उनके और अजित के बीच में कुछ अनबन हो गई इसलिए वो यहां आई है रहने के लिए और उनके अचानत तभियत खराब हो गई आज मन्जू उन्हें लेकर डॉकर के पाज आ रही है अगर मन्जू घर पे नहीं रहे की तो पुन्य और रुची के लिए मुशे घर पे रहना बहुत ज़रूर है बिटा कोई बात नहीं लेकिन तुछ जैसे टाइम मिलेना तो जरूर आना इदर दे फोर मैं बात करूंगा उसे हलो हाज लोशना नहीं मेरा मतलब तुम ठीक तो हो न अरे तुम माहां आराब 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 तर रही हो या चोबीसों वेंटे कामी कर रही हो अरे आप क्यों इतनी चिंता कर रहे हैं मैं यहां बिल्कुल ठीक हूँ अपने बेटे के ही गहर आई हूँ बेटे ने और बहुने बहुत प्यार से रखाए मुझे जब उनके प्यार से फुरसत मिलेगी ना तो मैं आउंगी वहां पर हाहां जब तुम्हारा मन करेका ना तभी आना यहां कोई नमारा इंददार नहीं कर रहा है लेकिन आपके आवाज तो कुछ और कह रатовे है ठीक ठीकर सब्सक्रीणा अपना खेल रखना अर अगर कभी तुम्हारा मन करेना तो यहां आजाना हाँ, अगर तुम जल्दी आती हो ना तो अर्चु को अच्छा लेगेगा ले बटे, हाँ दे दो, बग कर अपने अईसे आई, नहां सब कुछ ठीक है ना, अर्चु तु बिल्कुल अपने बाबा पर गई है अरे मैं यहाँ बिल्कुल ठीक हूँ, फुश हूँ और कुछ सलना है? नहीं नहीं, बस तो अपना ख्याल रुपना और हाँ, हो सके तो आजाना, बाबा को बहुत अच्छा लगेगा ठीक है? जल्दी चला है अच्छा आई, मेरे मंदिर की पुजारी से बात हो गई है, कल सुबह टाइम पर पॉंचाना अच्छा आई, बाबा, टाइम पर पहुंच दे, डर मत, तो अपना ख्याल रखना अठी, यह कहां गए? क्या है? देखो, मैं गई इसके लिए शराब बीरा पिना नहीं आप अगर शराप पियोगे मुझे उदर पता चल जाएगा आने के बाद, नाग दबाकर, हाथ पाओं दबाकर, निंकप, चरबत, दीन में चार बार पिलाओंगे, ध्यान में रखना तू भी हाँ, चलो मानव अपना ख्याल रखेगा आप जानते हैं मेरा देवी दर्शन जाने की दो वज़ा है एक तो सचिन की शांती के लिए और दूसरा, मुझे वह जाकर देवी मा से प्रात्ना करनी है कि वो आपको जल्द से जल्द एक अच्छी सी नौक्री तिला दे ताकि आप जल्द से जल्द ये नौक्री छोड़ सके और अर्शना की वज़े से जो जो मुश्किले आई है वो सारी मुश्किले खत्म हो जाए हाई ही, सचिन का ख्या लगता और अपना भी, तभी चल्द गाड़ी का टाइम हाँ चल्द चल्द नी खाले है हाई, ये लीजिये, आपको जो चाहिए हो देखिए कुछ नहीं अंसार है अशा, अगर तुम्हें इत्राज ना हो तो मैं कुछ कहूँ आई, आप आपके दिल की हर बात मुझ से शेर कर सकती है अशा, तुम्हारी और सतेश की शादी को एक साल हो चुका है अब आगे क्या सोचा है तुम लोगों ने मेरा मतलब बच्चे के बारे में क्या सोचा है आई, मुझे नहीं लगता कि मैं जिम्मेदारी के लिए मेंटली प्रिपेर्ड हूँ और मुझमें इतनी मेचॉरिटी भी नहीं है कि मैं आई बनकर एक बच्चे का ख्याल रख सको मुझे थोड़ा और समय चाहिए कोई बात नहीं वर्शाद मुझे दिल में एक बात थी वो मैंने तुम से कहती तुम्हारी हो सतीश की मर्जी जैसे भी पच्चा अपने आप में अपने अपने बहुत खूबसूरत जिम्मेदारी होता है और अगर इसमे पती-पत्नी दोनों की मर्जी शान्मिलोना तो इसका मज़ा ही कुछ और है कि इसमें इसमें किसी की भी जबतवस्ती की कोई गुंजाइश नहीं अभी हम दादर उतरें गया फटक से और उहां से है पंचोटी एक्स्प्रेस अहिए जाओ खि ti? क्या मोथी है? क्या मुठी है? रिखिने मत्याई मेरे पस्टै से नहीं गाव कोट्नना मैं बड़ी तरह पुंड हाओ कै गाव Nice क्याओ पार आ क्यांदाटी है agaag अत्याओ जाम ठे रावत्बाश। झाव ते अगाव ते मराथी! मराथी में पोल! आरें भेल जोंगी ते रह गाव, उझे जाव? जाल निदा गामार! बाहका यार क्या आज़ते पतानी? आई, अरे, श्रावनी सरखने, सरखने था, बैद्धू सच्चन, आई कई जा रहे हैं आपलो, नासिक जा रहे, सब्तश्रूंगी माता का दर्शन के लिए, यह जब पैदा हो गया तभी बुरा नक्षत्र था न, तो उसकी शान्ती करने के लिए, सच्चु, मला उड़क लदू, कोड़े मी, अर्जना काकु, आई मी यह लाग्याओ झाल झाल ये अर्जना से जितना दूर है ये इसके लिए भी अच्छा है और हमारे लिए भी ये अर्जना से जितना दूए ये जितना दूए ये अर्णिया फिर्णाया ये आपको में दूए ये जाओ हालो, sir हालो गुट कैसे हो ठीक हो जख्म कैसे है तुम्हारे अभी ठीक है मानो तुम खुद भी जानते हो मेरे मन मेरे तुम्हारे लिए कितनी इज़त है लेकिन पिछले दिनों जो कुछ तुम्हारे हाथों हुआ मैं बहुत अपसेट हूँ से कल जो तुमने किया वो तुम्हें भी बहुत बुरा लगा से लगीन मागी है मेरा सुभाव नहीं है यह पहली बार मैंने अपने हाप पे काभू खो दियो और किसी को इतना आपको आपके इस बात से जतनी तकलीफ हुए है उतनी तकलीफ मुझे भी हुए है लेकिन सर मैं अपने किया पे पस्ता नहीं रहूँ जी सर को तो मेरे सामने है अरचूआ कि इस तरह से बेजस्द्धि करेगा तो परदाश नहीं करूँ और फ्रचूआ ही क्यों było कि अरचूआ की जगए कोई और भी हो अरत होती हूं और प्रकाश्न । आसा कहा होता तो मैं ऐसा ही करता मानव मैं तुम्हारे जज़बातों को समझता हूँ लेकिन देखो कई बार हमें बहुत सी चीज़ों को अंदेखा करना पड़ता है वही हमारे फाइदे में होता है परियाई कहती है कि मुझे अपना फाइदा देखना नहीं आता आप शायद दिमाग से सोचते हैं और मैं दिल से अए नहीं कहता कि आप गलत है लेकि मैं अपनी सोच नहीं बतल से यही है वो गस कर गुलाई करना इतनी हड्डिया ठूड़नी चाहिए कि डॉक्टर भी जोड़ता जोड़ता बुढ़ता हो जाए और हाँ एक बात का ध्यावता ऐसा कुछ भी मत करना कि उसकी चान पर आजाए झाल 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 कTrack wichtig форм 도े concealer और नेकाफ़ी कपिए काफ़ी तुtes पीज पीज़ रुग जाओ, यह क्या का रहो तुम लोग, हाँ, हमने क्या का था, किया ऐसा कुछ भी मत करना कि उसकी जान पर आ जाए, खड़े खड़े भूगे देगरव, ख़बो यहासे जल्दी, चलो यहासे